आपका क्या नाम है सर सोहन सानी आपके अनुसार क्या इस्तिती है क्या मावल है भी आईपी वी आईपी क्या का मुकेस जी के पार्टि जीत रही है की मार्म यह बताईए जो भारति जन पार्टी ये भाज्पा वह धरम के नाम से जेस्तरा करती है क्या वो गलत है या सही है क्या होना चाहिए धरम के नहीं देख हमारे यहां पूरे भारत में सब जाती के सब धरम के लोग हैं और आपस में किसी को लड़ा देना जात बाई जात अलग कर देना हिंदू मुस्लिम कर देना भोट लेना इता सरासर न जायज है यह नहीं होना चाहिए तो बिहार में जो पाट्डे चुना उन में तो किसी में ऐसा नहीं है अगर उनका कुरसी गया या बिधायक उनका चले गया या खड़ीद फड़ीचत हुआ चाहिए कुछी माने से कई सहुं ले गया वीजेपी वाले ने अगर उनको इतना लालच रहता मुकेश जी को जी हाँ भाई हम भी कुरसी पर बैठल रहें मलाई मा खाते रहें आईसी में बैठल रहें आप क्या करते हैं खेती यह बताए कि कितना पड़े हैं आप आठ तक पड़े हैं अभी 2017 में सुप्रीम कोट का एक ओडर था सुप्र के मशीन से चुनَّाओ इमानदारी से नहीं किया जा सकता है जि क्या लगता आपको युण पर भरोसा है यह सुप्रिम कोट कर रहा है कि इमानदारी से यह सकता हाँ यह बात सही है सुप्रिम कोट का वादेश जो है ला जई बीम से नो चुनाओ है बैलेट से अगर होगा तो आज बीजेपी का सफाया हो जाएगा अगर बीजेपी जीत भी सकती है जीत भी सकती है तब क्या करेंगे आप तब क्या हमारा मांग है जो बैलेट से चुनाओ हो तराल में जो उमिदवार, इसका समाजवादी पाटी का जो हारे हैं, क्या तमासा वहां हुआ, नौ बजे, दस बजी भी हम से इतना देर रिजल्ट के क्यों, हमारे अभी मुझाफरेपुर जिला में, कुरहनी में, अनिल सहनी जी समय आर्जेडी से चुनाओ अभी वहां के व नौबत हो गया, पूरा एकदम बिगड़ गया, वहां गूली चलने की नौबत हा गया था, तब जाकर के दुबारा फिर डियम आदेश किया, तब कांटिंग हुआ, तब जाकर के अनिल जी जीते हुआ है, अच्छा सक्रा में ही हुआ, गायघाट में ही हुआ, गायघाट म है, ग्रीव लोग पास घर की समस्या है, मकान नहीं है, रहने के लिए जगए नहीं है, पीने के लिए पानी नहीं है, काम करने के लिए रोजगार नहीं है, तो इस पे क्या कहेंगे कि ये बड़े पैमाने पर व्याप्त है? देखिए सबसे बड़की बात है यहां कोई भी काम आप सरकारी दफ्तर में चले जाईए बेगर रुपचंद के कोई काम यहां नहीं होता है पहले के जमाना था तीन सो में दाखिल खारीज होता था आज उस दाखिल खारीज का भी सज्जा रुप्य लिया जाता है हम यह बात आपके चैनल के माध्यम से जो अभी बीजेपी के बिधायक है बेभी जी उनसे हम पूछना चाहते हैं जी अभी हमारे यहां से क्रीशी इनफुट का 460 अवेदन हुआ 460 अवेदन में 300 अवेदन के असुकृत कर दिया गया और 160 किसान को मिला वही किसी का 1000 किसी का 500 किसी लाइदन के 22 जब उनका सरकार था आप किसान के ही इताशी सरकार हैं और नहीं आप मजदूर का है मजदूर का है डीलर सब करता क्या चीज़ है 18 अभी तो पुछ नहीं होगा लेपा पतिका करके हिसाब बराबर जो आपकी गाओं के चोट-चोटे बच्चे हैं वो जहां पर भी पढ़ते होंगे गाओं में स्कूल हो गया गाओं के बाहर जो भी स्कूल होगा जहां पर पढ़ रहे हैं तो क्या सिक्षा की वेवस्था कैसी है कुछ नहीं खतम कुछ नहीं वेवस्था है लड़ी का उधर खेल रहा है मास्टर साहब सभे उधर अपना खेल रहे हैं जरा के समय में सुटर बुना रहा है मैडम सब बुन रही है बईटाल है मजा ले रहा है तो यहां तब अइसी सरकार को क्या करना चाहिए बदल देना चाहिए इस बार बदलेंगे जी उभर तबाओ के बदल हाँ चलिए बहुत बहुत धन्यवाद यह बोचाविदान सबामे गाओं-जमाल बाद के लोग थे जिन लोगों ने कहा है कि इस बार नाओं की सवारी सब पह बारी और दावा है लोग संदा या कांपोरीए में यूफ के नहीं दिखाते हैं विफ्याइब संदार्थ आप लोग फिर में लोग मैं किसे ना किसी गाऊं में किसे णा किसी चुनाओं में बिहार नहीं तो यूपी में यूपी नहीं तो जारकंड में हम अपसे मिलते रहेंगे धन्यवाद आप लोग देखते दोगों सच में अच्छा लगता है और चाहते हैं डोग तक जानकरी दन्यवाद